हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका अपने LEARNINGPHARMACY चैनल पे। सो बच्चों, ये वीडियो जो है ये हमने बनाई है नॉन टेक्निकल क्वेश्चंस की, जिस जिससे कि हमारे पास बहुत सारे रिक्वेस्ट आई थी बच्चों की, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्स में आपके pharmacy के अलावा भी बहुत सारे आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपके arithmetic aptitude, general intelligence, general awareness, इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि सभी से आपको थोड़ा सा टचअप करवा दें, ताकि आप जब भी अपने एग्जाम में बैठे तो बिल्कुल अननोन फील ना करें आप इन तरह के क्वेश्चंस को देख के। तो आज हम डिस्कस करेंगे, देखिए मिक्स्ड प्रॉब्लम, General Ability की मिक्स्ड प्रॉब्लम हम डिस्कस करेंगे, जो कि सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर जो हैं उनसे लिए गए हैं, डीएसएसबी के क्वेश्चन पेपर और भी बहुत सारे अलग-अलग एग्जाम्स के क्वेश्चन पेपर से हमने ये क्वेश्चंस दिए हैं। सो बच्चों, आपको क्या करना है, अगर आपको ये वीडियो पूरा देखिए आप, अगर आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आता है तो कमेंट सेक्शन में आपको हमें बताना है कि आप आगे भी इसी तरह की वीडियोज़ देखना चाहते हैं या नहीं। अगर आपको अच्छी लगेगी तभी हम ऐसी वीडियोज़ जो हैं कंटिन्यू करेंगे अपने चैनल पर, अदरवाइज जिस तरह के pharmacy के क्वेश्चन हम कवर करते हैं तो वैसे ही वीडियोस आपके लिए बनाएंगे। सो बच्चों, वीडियो ज़रूर देखिए, अच्छे से देखिए, बहुत कुछ समझ में आने वाला है आपको। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को Subscribe ज़रूर कर ले। इसी तरह से बहुत सारा कंटेंट हम आपके लिए फ्यूचर में लेके आते रहेंगे, तो प्लीज़ Support ज़रूर करें हमारे चैनल को Subscribe करके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, ये जो आप क्वेश्चन देख रहे हैं ये फैमिली ट्री का क्वेश्चन है। जब भी आप इस तरह के देखें कि दो भाई हैं रमेश एंड सुरेश और उनकी वाइफ है, इस तरह से आपको क्या करना है, एक तरह का फैमिली ट्री बनाना होता है। कैसे देखिए, Ramesh and Suresh are brothers, यहाँ पर आपको आर लिख देना है और यहाँ पर आपको एस लिख देना है, ये दोनों ही भाई हैं। अंजलि जो है किसकी वाइफ है, रमेश की वाइफ है, तो इनके नीचे आपको ऐसे मार्क करके लिख देना है अंजलि। अंजलि के लिए ए लिख दिया आपने। रागिनी एंड आलोक जो है वो चिल्ड्रन है किसके, वैशाली के, और वैशाली किसकी वाइफ है, सुरेश की वाइफ है, तो सुरेश के नीचे आपको लिख देना है वी। और इसके बच्चे हैं दो, इनका क्या क्या नाम है इसके बच्चों का, आलोक एंड रागिनी। तो आलोक के लिए आप ए एल लिख दें और रागिनी, क्योंकि यहाँ पर एक और आर, आर है रमेश के लिए, तो रागिनी के लिए आप आर ए लिख दीजिए। अब आपसे पूछना देखिए, how Ramesh is related to Alok, Ramesh Alok से कैसे रिलेटेड है, तो आप देखिए इस ट्री के वजह से आपको पूरा ही कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएगा। ये दोनों भाई हैं, मतलब आलोक के क्या होगा, ये अंकल होंगे रमेश। तो ये अलग-अलग डिफरेंट ऑप्शन दिए बच्चों, आंसर है इसका ऑप्शन ए। तो क्या है देखिए, पैटर्नल अंकल है। पैटर्नल अंकल अगर पापा की साइड के होते हैं भाई तो उसको पैटर्नल बोला जाता है, मम्मी के साइड के अगर होते हैं उन-, तो उनको मैटरनल बोला जाता है। इस तरह के क्वेश्चन भी हम आपसे डिस्कस करेंगे। तो देखिए आसानी से आप आंसर तक अपने पहुंच गए। आंसर है इसका ऑप्शन ए कि वो उसके चाचा है यानी पैटर्नल अंकल हैं। बच्चों देखिए इस तरह के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं आपके pharmacist एग्जाम में। इसमें क्या किए जाते हैं, स्टेटमेंट्स दी जाती हैं आपको और कंक्लूजन्स होते हैं इसमें। तो आपको बताना होता है ऑप्शंस में से कि कौन सा कंक्लूजन जो इसमें दिया गया है वो ट्रू है। किस तरह से सॉल्व करेंगे आप इस क्वेश्चंस को, तो देखिए स्टेटमेंट में लिखा है सम बर्ड्स आर लिजर्ड। इस तरह से हम सर्कल बना लेते हैं किसके, बर्ड्स एंड लिजर्ड के। यहाँ पर बोला गया देखिए कुछ बर्ड्स जो है लिजर्ड है, तो आप मान लीजिए ये वाला पार्ट जो है बर्ड का ये लिजर्ड है। फिर बोला है सम लिजर्ड्स आर पिकॉक। अब कुछ लिजर्ड्स हैं जो कि क्या है पिकॉक हैं, तो हमने मान लिया ये वाला पार्ट जो है लिजर्ड का वो पिकॉक है। कंक्लूजन में क्या बोला गया है आपसे कि सम बर्ड्स आर पिकॉक। अब देखिए बर्ड्स तो पिकॉक से किसी भी तरह से रिलेटेड नहीं है, देखिए बिल्कुल ही अपार्ट है, तो ये जो कंक्लूजन वन है ये रॉन्ग हो गया। सेकंड में पूछ रहे हैं सम पीकॉक्स आर बर्ड्स। अब देखिए पिकॉक्स भी तो बर्ड से बिल्कुल ही रिलेटेड नहीं है, यहाँ पर कोई भी तरह का कनेक्शन नहीं है पिकॉक का बर्ड से, तो ये कंक्लूजन सेकंड भी आपका फॉल्स हो गया। तो देखिए फिर तभी इसका आंसर आया option D, neither conclusion one nor conclusion two follow, कोई भी चीज़ जो है इसमें आपस में इसमें मैच नहीं कर रही है। देखिए इस तरह के क्वेश्चन एसेंशियल एलिमेंट्स वाले क्वेश्चन होते हैं हमारे। इसमें क्या किया जाता है, आपको एक वर्ड दिया जाता है और आपको कुछ ऑप्शंस दिए जाते हैं। आपको क्या करना होता है, जो नेसेसरी पार्ट होगा इस दिए गए वर्ड का, इन ऑप्शंस में से आपको उनको चूज करना पड़ता है। वर्ड दिया गया है आपको हार्वेस्ट। हार्वेस्ट देखिए हिंदी में मतलब वहाँ नहीं लिखा रहेगा, अगर इंग्लिश में आपका एग्जाम होगा। हार्वेस्ट का मतलब वैसे होता है फसल। तो अलग अलग डिफरेंट ऑप्शन दिए गए बच्चों। आंसर है इसका ऑप्शन बी। हार्वेस्ट क्या होती है, देखिए क्रॉप्स यानी फसल जो होती है उनको उनको कहा जाता है हार्वेस्ट, और फसल की कट की जब कटाई होती है तो उसको प्रोसेस को कहा जाता है हार्वेस्टिंग। अब देखिए यहाँ पर यही आपको बताया गया है कि क्रॉप का मतलब होता है हार्वेस्ट। अगर हम बाकी ऑप्शंस की बात करें तो आप ऑटम देख रहे हैं तो सिर्फ ऑटम सीजन में ही नहीं होती हार्वेस्टिंग, और बाकी सीजन जो होते हैं उसमें भी फसल की कटाई होती है, तो ये एसेंशियल एलिमेंट नहीं है इस हार्वेस्ट वर्ड का। दूसरा आप देख रहे हैं स्टॉक पाइल, देखिए ये सब रिलेटेड तो हैं बट एसेंशियल नहीं है, बिल्कुल नेसेसरी नहीं होती ये सब चीज़ें, तो इसीलिए हम इनको एलिमिनेट करते हैं। स्टॉक पाइल का क्या मतलब होता है, जब फसलों को इकट्ठा करके रखा जाता है, जमा करके रखा जाता है ताकि इमरजेंसी के टाइम पे वहां से थोड़ी-थोड़ी फसलें जो है उनको ट्रांसपोर्ट करा जा सके, तो ये भी नेसेसरी पार्ट नहीं है। ट्रैक्टर की जहां तक हम बात करें तो ट्रैक्टर के बिना भी फसल की जो हार्वेस्टिंग है वो हो सकती है, तो इसका एसेंशियल एलिमेंट था क्या, ऑप्शन बी क्रॉप। ये आपकी लेटर सीरीज का क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको ये एक पूरी ही सीरीज दी गई है लेटर्स की। पूछ रहे हैं आपसे कि ये क्वेश्चन मार्क की जगह इनमें से कौन सा लेटर आएगा। तो बच्चों आंसर पहले देख लेते हैं। इसका ऑप्शन ए है, मतलब अल्फा, इसमें जो लेटर आएगा अल्फाबेट आएगा वो आएगा ए। अब जो बच्चे बैंकिंग और एसएससी की तैयारी करते हैं बच्चों, उनको ये जो पूरे ही नंबर्स याद होते हैं किस लेटर का कौन सा नंबर है। जैसे कि ए को दिया जाता है नंबर वन, बी को नंबर टू दिया जाता है, एस ओ वन, ऐसे ही देखिए जेड को नंबर ट्वेंटी सिक्स दिया जाता है। तो इससे पता लगाते हैं कि किस तरह से आपका जो नेक्स्ट अल्फाबेट आने वाला है वो कौन सा होगा। यहाँ पर भी आप देख रहे हैं सी को दिया गया है नंबर थर्ड, अब आप ई की अगर बात करें इस सीरीज में तो ये नंबर फाइव पे है। उस तरह से जी अगर देखेंगे तो ये नंबर सेवन पे आपको दिख रहा है। इससे आपको एक बात समझ में आ रही है कि एक एक लेटर का डिफरेंस है इन हर सीरीज में, तो आपको पता चल जाएगा कि सी के पहले एक लेटर का डिफरेंस वाला कौन सा अल्फाबेट है, ए है, इसलिए इसका आंसर था ऑप्शन ए। अगर देखिए आपको ये याद नहीं भी करना है तो अपने मन में आप कैसे करेंगे, सी, उसके बाद क्या आता है, देखिए डी, डी आता है, डी के बाद आ रहा है ई, ई के बाद आ रहा है एफ, उसके बाद आ रहा है जी, फिर एच आ रहा है एंड देन आई आ रहा है। तो इसीलिए सी के पहले क्या आएगा, सी, बी और फिर ए। इस तरह से आप अपने माइंड में भी इसको याद कर सकते हैं, इसको कैलकुलेट कर सकते हैं और अपने आंसर तक पहुंच सकते हैं। तो दोनों ही मेथड्स हमने आपको बताए इस तक आंसर तक पहुंचने के। ना देखिए इसको इन तरह के क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है, एक तरह से ऑड वन आउट पूछा जाता है, कौन सा इस ग्रुप को बिलोंग नहीं करता है। तो अलग-अलग ऑप्शन आपको दिए गए बच्चों। आंसर क्या है इसका, ऑप्शन ए जीब्रा। इसमें क्या है, बाकी जो गोट, काऊ और हॉर्स हैं ये क्या है, ये सारे ही फार्म एनिमल की कैटेगरी में आते हैं। जीब्रा फार्म एनिमल नहीं है, जीब्रा कौन सा है, जू में पाया जाता है या जंगल में पाया जाता है। तो इसीलिए इसका आंसर था ऑड वन आउट में जीब्रा। ना देखिए General Ability में इस तरह के क्वेश्चन में आपसे आपको रिलेशन पूछा जाता है, अगर पावर रिलेटेड है वॉट से तो किससे रिलेटेड होगा, तो आंसर है बच्चों इसका ऑप्शन बी। पावर को मेजर किया जाता है, देखिए अगर मेजरमेंट की जाती है किसी भी पावर की, इलेक्ट्रिसिटी की, तो उसको वॉट में मेजर किया जाता है। इस तरह से अगर मास को मेजर करना है तो मास को किसमें मेजर किया जाएगा, किलोग्राम में मेजर किया जाएगा। इसलिए इसका आंसर है ऑप्शन बी किलोग्राम। यहाँ पर भी आपको यही चीज़ सेम बताई है, इलेक्ट्रिसिटी को मेजर किया जाता है वॉट में। यहाँ पर थोड़ा सा आपके जनरल नॉलेज के लिए है कि किसने नेम दिया था इसको वॉट, तो जेम्स वॉट के नाम पे ये इलेक्ट्रिसिटी की पावर वॉट पड़ी थी, जो कि इन्वेंटर थे स्टीम इंजन के भी। मास को हम करते हैं मेजर किसमें, किलोग्राम में। ना देखिए फिर से देखेंगे स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन का ये क्वेश्चन है। बहुत सारे एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं बच्चों, ध्यान से सुनना है आपको जो भी समझा रहे हैं हम। पूछ रहे हैं आपसे, देखिए no bed is a room, तो बेड के लिए आपको बी लिख देना है और रूम के लिए आपको क्या लिख देना है, जैसे कि हमने बताया था आर लिख देना है, दो सर्कल बना देने हैं। सेकेंड स्टेटमेंट है ऑल लैम्प्स आर बेड। अब देखिए यहाँ बेड वाला जो आपका सर्कल था इसी में आपको एल लिख देना है, क्योंकि सारे लैम्प जो हैं वो क्या है, बेड, वो बेड के अंदर ही आ रहे हैं, ऑल लैम्प्स आर बेड ये बोल रहे हैं। कंक्लूजन में बोल रहे हैं देखिए no lamp is a room. अब देखिए लैम्प और रूम में आपस में कोई कनेक्शन नहीं है, तो ये कंक्लूजन वन जो है ये ट्रू है, तो फर्स्ट हमने बोला कि ये ट्रू है। कंक्लूजन सेकंड में आपको बोल रहे हैं all lamps are not room. अब देखिए लैम्प और रूम में किसी भी तरह का कन-, कोई कनेक्शन नहीं है, तो ये भी कंक्लूजन टू भी है वो करेक्ट है, क्योंकि कोई भी लैम्प जो है ऑल लैम्प्स रूम नहीं है। कंक्लूजन थ्री में आपको बोल रहे हैं और lamp, all rooms are not lamp. अब इसका कन्वर्जन भी देखिए ट्रू ही होगा, रूम और लैम्प में कोई कनेक्शन ही जब नहीं है तो ये भी सच है कि कोई भी रूम, ऑल रूम्स जो है वो लैम्प नहीं है। कंक्लूजन फोर में बोल रहे हैं आपसे some lamps are room, lamps और रूम में कोई कनेक्शन नहीं है, जैसे कि हमने देखा, तो ये कंक्लूजन फोर्थ जो है ये फॉल्स हो गया है। तो आंसर हो गया बच्चों इसका ऑप्शन डी।
Conclusion first, second and third follow. तो आपको एक एक कंक्लूजन को अच्छे से पढ़ना है तो आप आराम से अपने आंसर तक पहुंच जाएंगे बच्चों। से देखिए स्टेटमेंट कंक्लूजन का क्वेश्चन है ताकि अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए आपकी। स्टेटमेंट है देखिए ऑल फ्लावर्स आर लीफ, तो ऑल फ्लावर्स है तो हम फ्लावर को अंदर रख देंगे सर्कल के और बाहर बना देंगे क्या, all flowers are leaf, leaf का हम बड़ा सर्कल बना देंगे। फिर बोल रहे हैं ऑल लीव्स आर रूट्स, अब सारे के सारे लीफ जो है वो रूट्स हैं, तो रूट के अंदर आ गए देखिए लीफ, लीफ के अंदर आ गया फ्लावर। अब कंक्लूजन तक पहुंचे तो पूछ रहे हैं इसमें कंक्लूजन में है कि ऑल रूट्स आर फ्लावर्स। अब देखिए ऑल रूट्स आर फ्लावर्स तो नहीं हो सकते क्योंकि फ्लावर कम है, रूट्स जो है वो ज़्यादा है, तो ये कंक्लूजन फर्स्ट जो है ये ट्रू नहीं है। कंक्लूजन सेकंड पे बोल रहे हैं ऑल फ्लावर्स आर रूट्स, तो ये बिल्कुल सही है। देखिए जित सारे फ्लावर्स का ये जो सर्कल है ये रूट्स के पूरे ही अंदर आ रहा है, तो कंक्लूजन सेकंड करेक्ट है, ऑल फ्लावर्स रूट हैं। कंक्लूजन थर्ड में बोल रहे हैं सम रूट्स आर फ्लावर। अब देखिए ये कंक्लूजन जो है ये करेक्ट है क्योंकि कुछ रूट्स जो रूट्स का जो ये वाला हिस्सा है, यहाँ पर अब मिडल वाला हिस्सा देख रहे हैं, वो फ्लावर का हो सकता है, तो सम रूट्स आर फ्लावर ये करेक्ट है, इसलिए इसका आंसर है बच्चों option A, both conclusion second and third are correct. देखिए ये क्वेश्चन आपका डिवीजन सीरीज का क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए इस तरह के आपको सीरीज दी गई है और पूछा है कि यहाँ पर क्या आने वाला है नेक्स्ट में। आंसर देख लेते हैं बच्चों, इसका ऑप्शन बी है वन बाय एट। ये सिंपल डिवीजन का फॉर्मूला है, फॉर्मूला है। देखिए टू का हाफ क्या होगा वन, वन का हाफ क्या हो रहा है वन बाय टू हो रहा है, वन बाय टू का हाफ हो रहा है one by four, one by four का अगर हम हाफ करें तो वन बाय एट, इसलिए इसका आंसर था ऑप्शन बी वन बाय एट। इसी तरह के देखिए बच्चों डिफिकल्ट क्वेश्चन भी हम आपसे आने वाली वीडियोज में शेयर करेंगे, डिस्कस करने करते रहेंगे। देखिए फिर से ये लेटर सीरीज का आपका क्वेश्चन है, जी जे एम पूछा है, क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा। आंसर देख लेते हैं बच्चों, ऑप्शन डी पी होगा क्वेश्चन मार्क की जगह। कैसे जी को हमने देखा कि जी की नंबरिंग क्या हो रही है, तो सेवन जी की नंबरिंग हो रही है। जे पे जब हम गए तो देखिए टेंथ नंबर पे जे है, और अगर एम की बात करें तो थर्टींथ नंबर पे एम है। और फिर क्या है देखिए हम देख रहे हैं दो दो का गैप है इन सभी के बीच में, तो अगर एम के बाद हम दो का गैप दे तो आता है पी, और पी का नंबर है सिक्सटीन, तो इसीलिए यहाँ पर आ जाएगा पी। अगर आप अपने माइंड में कैलकुलेट करना चाहते हैं तो आप कर लेंगे ठीक है जी एच आई आप कैलकुलेट कर लेंगे माइंड में, फिर आ गया है जे, जे के बाद के एल कर लेंगे माइंड में कैलकुलेट और आगे है जे के एल एम, एम के बाद माइंड में दो कैलकुलेट कर लेंगे, एम के बाद क्या आता है एन ओ और उसके बाद आगे है पी। तो माइंड कैलकुलेशन के थ्रू भी आप अपने आंसर तक पहुंच सकते हैं बच्चों। थैंक्स फॉर वॉचिंग बच्चों। आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कैसी लगी आपको ये वीडियो और क्वेश्चंस आप चाहते हैं इसी तरह की नॉन टेक्निकल क्वेश्चन सीरीज़ में, तभी हम आपके लिए और इस तरह के क्वेश्चंस लेके आते रहेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें बच्चों, Subscribe ज़रूर किया करें चैनल को, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है हमें आपके लिए और भी अच्छा अच्छा कंटेंट लाने का। अगर कोई भी सवाल रह गया आपके मन में किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड तो, तो नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में आप हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं।
ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक है जिन पे क्लिक करके आप इनको देख सकते हैं। दोस्तों LEARNINGPHARMACY.IN पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।